इस वीडियो में हम बात करेंगे पॉपुलर टीवी सीरियल ये रिस्ता क्या कहलाता है के लीड एक्टर मोहसिन खान की जो कि सो मेकार्तिक गोइंका की भूमिका में नजर आ रहे हैं अपनी इनोसेंस और चौकलेटी लुक से लोगों के दुलों पर राज कर रहे मोहसिन खान को आज किसी इंट्रोडक्शन की जरूरर नहीं है इस वीडियो में हम मोहसिन की स्ट्रगल से लेकर सक्सेज स्टोरी तो जानेंगे ही साथ ही जानेंगे उनकी लव लाइफ और और वी कई इंट्रेस्टिंग बातें इसलिए वीडियो को एंट तक जरूर देखें लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले जान लीजिए मेरा नाम है अभिशेख और स्वागतें आपका हमारे यूट्यूब चैनल में तो चलिए सुरू से बात करते हैं मोसिन का जंग 26 अक्टूबर 1991 को गुजरात के नडियाट की एक मुसलिम फैमिली में हुआ मोसिन के पिता का नाम अब्दुलवाहिद खान है और उनकी मा का नाम महजदीन खान है मापापा के साथ साथ उनकी फैमिली में उनके एक भाई सजद खान और एक बहन जेबा एहमद भी है मोसिन की फैमिली में इन पांच लोगों के अलावा एक बहुत क्यूट मेंबर और भी है और ये क्यूट मेंबर एक कैट है जिसे सब प्यार से फरी बुलाते हैं और मोसिन फरी से बेहत प्यार करते हैं और फरी के साथ काफी टाइम बीश पैंट करते हैं मोसिन खान के पिता का कंस्ट्रक्शन का काम है मोसिन अपनी फैमिली के पहले ऐसे मेंबर हैं जिनोंने इस इंडस्टी में कदम रखा है दोस्तो बच्पन से ही मोसिन इस्टडीज में काफी ब्रिलियंट और सभी टीचर्स के फैबरेट स्टूडेंट रहे हैं जब मोसिन छोटे थे तब किसी को इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि मोसिन इतने अच्छे एक्टर बनके उबरेंगे या कभी एक्टिंग की दुनिया में वो कदम भी रखेंगे क्योंकि बच्पन से ही मोसिन साई किस्म के और कम बोलने वाले बच्चे थे तो कभी किसी ने सोचा ही नहीं था कि वे कैमरा फेस भी कर पाएंगे स्कूल टाइम में इसी साईनेस की वज़े से मोसिन बताते हैं कि स्कूल में किसी लड़की से उनकी दोस्ती तो दूर उन्होंने किसी लड़की से बात भी नहीं की थी मोसिन हमेशा ही अपनी स्टडीज के लिए फोकस्ट रहते और किताबों में ही खोई रहते पर हाँ मोसिन को सिनेमा में लगाओ हमेशा से ही था टॉप किया था कॉलेज टाइम में इंजीनिरिंग के दौरान मोसिन को अपने लुक्स के साथ एक्सपेरिमेंट करने का बहुत सौक था उनके बाल कभी कंदे तक लंबे कलर तो कभी कभी वो सिर्भी मुणबाल लिया करते थे पड़ाई लिखाई की बड़ी डिग्रिया तो मोसिन के पास थे ही साथ ही उन्होंने अक्टिंग का कोर्स भी किया अनपंखेर अक्टिंग स्कूल से और उन्होंने डांसिंग की ट्रेनिंग लिए स्यामक डावग डांसिंग एकेडमी से मोसिन अपने कॉलेज टाइम से ही एट्स में काम करने लगे थे फिर कुछ टाइम के बाद उन्होंने कुछ सोज में केमियो करना भी सुरू कर दिया और फिर पेरलर लेट्स दोस्तो मोसिन का उनकी टीन एज में एक बार बाइक राइड करते हुए काफी बहंकर एक्सिडेंट हुआ था और तब से ही मोसिन बाइक चलाने में काफी डरते हैं उनके सो में जो भी बाइक राइडिंग के सीन होते हैं वो सभी चीट सूट होते हैं यानि किसी और से कराए जाते हैं मोसिन को जायतर कार चलाने वाले सीन प्रेफर किये जाते हैं मोसिन हमेशा सही काफी डिसिप्लेन रहे हैं अपने काम को लेकर और सायद यही कारड है कि कभी उन्होंने स्मोकिंग और ड्रिंकिंग को हाथ भी नहीं लगाया मोसिन खान अपने काम को लेके बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं और फुल डेडिकेशन के साथ काम करते हैं मोसिन का मानना है कि उनके क्लिप्स कोई 10 साल बाद भी देखे तो ये न बोल सके कि बेमन से काम कर रहा है या फेक एक्टिंग करता है मोसिन ने 18 साल की एज में अपना पहला एड किया था जिसके लिए उन्हें अपने केरियर का पहला चेक मिला था जो कि 10,000 रुपए का था इतनी सारी डिग्रियां होने के बाद मोसिन को एक अच्छी IT कंपनी से जॉब आफर हुई थी लेकिन उन्होंने अपने एक्टिंग के सपने को पूरा करने के लिए वो जॉब ठुकरा दी मोसिन खान ने अपने करियर की सुरुआत एजे असिस्टेंट डायरेक्टर की थी बॉली वुड में उन्होंने सबसे पहले फिल्म कोयलांचल में काम किया एजे सेकंड असिस्टेंट डायरेक्टर ये फिल्म साल 2014 में रिलिज होई थी मोसिन का एक्टिंग डेब्यू स्टार प्लस के सो निसा और उसके कजन से हुआ उसके बाद मोसिन को लाइफ ओके के सो ड्रीम गर्ल में लीड रॉल मिला जिसके बाद मोसिन ने कई टीवी सोज में काम किया जैसे मेरी आच की तुम से ही प्यार तूने क्या किया फिर मोसिन खान को मिला ये रिस्ता क्या कहलाता है सो जिससे उनकी पूरी जिंदगी ही बदल गई ये सीरियल उनके लिए बहुत खास रहा जहां मोसिन खान कार्तिक गोइंका का रॉल प्ले करते करते यंग आइकॉन बन गए हैं छोटे परदे पर कमाल दिखाने के बाद अब मोसिन का सपना है कि वो बॉलिवोड में भी काम कर सकें एंड वी होप कि वो दिन जल्दी ही आएगा कार्तिक गोइंग का के रॉल ने मोसिन को एक अलग पहँचान दिलाई और साथी कई अबॉर्ट्स भी जैसे साल 2017 में हुए स्टार परवार अबॉर्ट्स में उन्होंने जीता फैबरेट जोडी का खिताब अपनी ये रिस्ता क्या कहलाता है कि कोई स्टार सिवांगी जोसी के साथ इतना ही नहीं फैबरेट पती का अबॉर्ट भी कार्तिक यानि मोसिन खान ने अपने नाम किया है अगर बात करें मोसिन खान की लव लाइफ या रिलेशनसिप की तो मोसिन का पहले कभी कोई रिलेशन नहीं रहा पर उनके फैंस का मानना रहा कि मोसिन अपनी कोई स्टार सिवांगी जोसी को काफी टाइम से डेट कर रहे हैं अपने एक इंटर्वीव में मोसन बताते हैं कि सिवांगी की क्यूट सी सकल ने उन्हें दिवाना बना दिया है दोनों ही पहले अपने रिष्टे को रिवील नहीं करना चाहते थे पर कहा जाता है कि एक एक्टर की लाइफ पर्सनल नहीं पबलिक हो जाती है उनके अफैर की खबरें हर जगे आने लगी कुछ टाइम बाद मोसन ने खुद ही सब के सामने असेप्ट कर लिया कि वो सिवांगी जोसी को डेट कर रहे हैं वैसे तो मोसन और सिवानी सो में पती पत्नी का करदार निवाते हैं और सिर्फ ओन स्क्रीन ही नहीं ओफ स्क्रीन भी दोनों की केमिस्टी बहुत अच्छी है और्डियंस में भी दोनों की जोड़ी को बहुत पसंद किया गया दोनों के फैंस का कहना है कि दे बोथ हार मेड फॉर इच अदर्स फैंस उन्हें हमेशा ही साथ देखना चाते हैं मोसिन बताते हैं कि सिवांगी काफी ज़्यादा एनेजेटिक हैं और वे दिनवर सेट पर इधर उधर सबको इंटर्टेंड करती रहती हैं मोसिन कहते हैं कि कभी कभी तो उनकी हरकतें उन्हें बहुत ज़्यादा क्यूट लगती हैं पर वो कभी कभी इरिटेट भी हो जाते हैं मोसिन और सिवांगी की जोड़ी फैंस के दिलों पर राज़ करती है दोनों अगर अपने रिष्टे को नेक्ट लेवर पर ले जाने की सोचते हैं तो इस बात से उनके फैंस काफी ज़्यादा खुस होंगे मोसिन की फैबरेट एक्टरिस दिपका पाद कौन हैं और खाने में मोसिन बताते हैं कि उन्हें सिवांगी के घर का खाना बहुत पसंद आता है बात करें मोसिन की हाइट की तो उनकी हाइट पाँच फीट नौ इंच है और उनका बोडी बेट फिलहाल 68 केजी है मोसिन को ट्रेवल करना, म्यूजिक सुनना और ब्यूटिफुल प्लेस पर जाना बहुत पसंद है और बात करें उनके सोसल मीडिया फैम की तो फेस्बुक पर उनके 400 के प्लस फॉलोवर्स हैं ट्विटर पर उनके 90 के प्लस फॉलोवर्स हैं और इंस्टाग्राम पर उनके लगबग 4 मिलियन फॉलोवर्स हैं मोसिन को इंस्टाग्राम डिल्स पर सॉट वीडियोज बनाना भी पसंद है और अगर उने टाइम मिलता है तो वो सॉट वीडियोज बनाते हैं कि किसी को घर से निकलते ही मिल गई मन्जिल कोई हमारी तरह उम्र भर सफर में रहा तो फ्रेंट्स ये थी लाइफ स्टोरी मोसिन खान की उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा मोसिन के बारे में आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही ये भी बताएं ये वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही हम प्रे करते हैं करेंग वीडियो एंड तक देखने के लिए थेंक्स हमारी हर अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल सब्सक्राब करके बेल आइकोन प्रेस कर लें जिससे हमारी हर अपडेट सीधे आपके स्क्रीन पर पहुँचे तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में एक और इंट्रेस्टिंग स्टोरी के साथ